करॉली नौ समवंसर के हिंसा जोधपुर में यीद से पहले की रात के दंगे ये तस्वीरे समाज के दो समुदायों को उस सियासत की भठी में जोगते हैं जहां से सियासत की रोटियाँ सिक्ती हैं इस वीडियो को देख लेजे ये वीडियो पाली शेहर का है हर साल के तरह इस सालवे ईद की नमाज के बाद राष्ट्रे गान की परंपरा के साथ ईद की बधाईयां दी गई कहते हैं कि ये परंपरा तकरीबन 15 साल पहले शुरू हुई थी जिसे मुस्लिम समुदाई हर साल मना तो आ रहा है इसका आयोजन पार्षट परतिनीधी मुहसीन खत्री करते हैं जोदपूर और करॉली के इन दंगाईयों के लिए ये संगेत है ये संदेश है जिसे समुदाई विशेस के लोगों ने एक तिरंगे के नीचे खड़े होकर दिया है करॉली में दंगे हुए लोगों की दुखाने जली माखाने जली सियासी रोटियां सीखें मगर आज महीने भर बाद उसी समाज के लोग एक दूसरे के साथ खड़े होकर फिर से अपनी रोजी रोटी की जदो जहद में लगे हैं जोदपुर में भी कुछ ऐसा ही हुआ जंडे लाउड स्पीकर के बाद विबाद पत्थर बाजी तोड़ फोर और फिर शुरू हो गई राजनीतिक रोटियां सीखने और ये रोटियां अगले दो चार दिनों तक ही सीखी जा सकती हैं राजस्तान तक की अपील है उन सभी लोगों से ही जो समाज में साथ रहते हैं मगर आज की वाटसप वाली दुनिया में एक फेक मैसेज पर एक दूसरी के दुश्मन बन जाते हैं कि दंगे करने वाले और उन पर सियासी रोटियां सेखने वालों से जितना हो सके दूर रहे क्योंकि एक आपको दंगे के भठी में जोकेगा तो दूसरा उस पर रोटियां सेखेगा लेकिन आपको भूख लगने पर इन दोनों में से कोई नहीं आएगा काम आएगा तो वो समाज जिसमें आप रहते हैं बिरो रिपोर्ट राजस्तान तक झाल रह जहाओ क्या जायाँ झाल आपको को ज्राजस्ता उन सलमाजस पर बिरोगने जिसमें आप प्रशक्टर्ट बूभनेश्ट कि एक राज़ हो।